गुड इवनिंग बच्चों। लास्ट क्लास में हम लोगों ने ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन कंप्लीट किया था और हेडिंग डाली थी कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन। एक छोटा सा सवाल मैंने आपसे पूछा था कि यदि ए एस एच थ्री हमारे पास है और हम इसे ऑक्सीडाइज कर रहे हैं H three A S O four में, कि तो किस तरह से ऑक्सीडेशन हो रहा है, शायद गलत लिख गया हूँ, H three A S O three में किस तरह से ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो आर्सेनिक की ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर प्लस तीन है और हाइड्रोजन की माइनस वन, क्योंकि बेटा हाइड्रो, आर्सेनिक मेटेलॉइड है और जब हाइड्रोजन किसी मेटल या मेटेलॉइड से जुड़ती है तो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है माइनस वन, और ये एसिड बन गया है, यानी यहाँ पे हाइड्रोजन किससे जुड़ गई है, ऑक्सीजन से, तो यहाँ हाइड्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस वन, आर्सेनिक की है प्लस थ्री। इसका मतलब आर्सेनिक की ऑक्सीडेशन नंबर में कोई चेंज नहीं हो रहा है। देखिए ऑक्सीडेशन नंबर यदि किसी की बढ़ रही है तो किसकी बढ़ रही है, हाइड्रोजन की, कितनी, माइनस वन से प्लस वन। तो जो ऑक्सीडेशन यहाँ पर हो रहा है वो किसका हो रहा है, हाइड्रोजन का। तो ये आर्सीन जो लिखा है एस एच थ्री, ये रिड्यूसिंग एजेंट का काम करेगा क्योंकि ऑक्सीडेशन हो रहा है इसमें हाइड्रोजन का। आर्सेनिक का कोई ऑक्सीडेशन नहीं हो रहा, आर्सेनिक के ऑक्सीडेशन नंबर में कोई चेंज नहीं है। ये क्वेश्चन मैंने आपसे लास्ट क्लास में पूछा था, हटा देता हूँ, समझ में आ गया होगा। आइए बात करते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर की, Concentration of Solutions. वैसे तो ये कोई चैप्टर नहीं है और वैसे ये दो दो चैप्टर्स हैं। इसे आप some basic concept of chemistry जहाँ मोल पढ़ते हैं वहाँ भी पढ़ते हैं, मोलैरिटी क्या होती है, परसेंटेज बाय वेट क्या होता है, ये सब। और एक चैप्टर और होता है solution, colligative properties of dilute solution, वहाँ पर भी आप कंसंट्रेशन टर्म्स को इस्तेमाल करते हैं। दो जगह हमें इसकी ज़रूरत होती है। आइए सीखते हैं। सबसे पहले what is the mean of solution, एक सोल्यूशन का मतलब क्या होता है? तो हम कहते हैं एक सोल्यूशन जो होता है it is a homogeneous mixture. क्या होता है? होमोजीनियस मिक्सचर होता है। याद रखिएगा, homogeneous mixture of two और मोर कंपोनेंट्स, यानी दो कंपोनेंट्स भी हो सकते हैं और दो से ज़्यादा कंपोनेंट्स भी हो सकते हैं। तो एक होमोजीनियस मिक्सचर है हमारे पास दो या दो से ज़्यादा कंपोनेंट्स का। यहाँ पर ये जो दो कंपोनेंट्स हैं, इन कंपोनेंट्स में एक कंपोनेंट को बोला जाता है सॉल्यूट और एक कंपोनेंट को बोला जाता है सॉल्वेंट।
अब आप कहेंगे सर यदि दो से ज़्यादा हो गए तो आप कैसे बताएंगे? तो याद रखिए किसी भी सोल्यूशन में जो सॉल्वेंट होता है वो केवल एक होता है, लेकिन जो सॉल्यूट्स होते हैं वो एक से ज़्यादा हो सकते हैं। अब किसी मिक्सचर में कौन सॉल्यूट होगा कौन सॉल्वेंट होगा सर ये हमें कैसे पता चलेगा? तो इसका तरीका ये होगा कि जो आपका सॉल्यूट होता है ये हमेशा लेस अमाउंट में होता है इन मोल्स, यानी इसका जो अमाउंट है या ये कहें इसके जो मोल्स हैं वो कम होंगे, और जो सॉल्वेंट होगा ये हमेशा मोर अमाउंट में होगा, ज़्यादा अमाउंट में होगा इन मोल्स। यानी यदि आसान भाषा में बोलूं तो हम ये कहेंगे कि सॉल्वेंट वो होगा जिसके मोल्स ज़्यादा हैं, सॉल्यूट वो होगा जिसके मोल्स कम हैं। फिर से सुनना, सॉल्यूट वो होगा जिसके मोल्स कम हैं, सॉल्वेंट वो होगा जिसके मोल्स ज़्यादा हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल उसने आपसे ऐसे करके बोला कि सपोज करिए वो कह रहा है कि आपके पास, ध्यान से सुनिएगा, 60 ग्राम यूरिया है और इस 60 ग्राम यूरिया को आपने केवल 36 ग्राम H2O में डिसॉल्व किया है और ये एक सोल्यूशन बनाया। ध्यान से देखना, छत्तीस सॉरी साठ ग्राम यूरिया 36 ग्राम वाटर में डाला, कह रहा है इस पे कौन सॉल्यूट है और कौन सॉल्वेंट। तो आपको वेट नहीं देखना है बेटा कि इसका वेट ज़्यादा है और इसका वेट कम है, ये नहीं देखना है आपको। आपको क्या देखना है जरा समझिएगा। 60 ग्राम यूरिया के मोल निकालेंगे। मोल कैसे निकालेंगे बेटा? Gram weight upon molecular weight. Urea का मॉलिक्यूलर वेट होता है 60, तो मोल हो गए 1। वाटर का कैसे निकालेंगे बेटा? ग्राम वेट है 36 और इसका मॉलिक्यूलर वेट आपको पता है कितना होता है, the molecular weight of H two O is 18, तो 18 से डिवाइड करिए 36 को, कितने आ गए? 2 मोल। तो किसके मोल ज्यादा आए? वाटर के। तो वाटर यहाँ किसका काम करेगा? सॉल्वेंट का। और यूरिया के मोल कम है तो ये किसका काम करेगा? सॉल्यूट का। क्लियर है बात? यानी जो आप अमाउंट ले रहे हैं लेस और मोर, वो किसके टर्म्स में डिफाइन कर रहे हैं बेटा? मोल के टर्म्स में। क्या मेरी बात समझ में आई है? जिसके मोल ज़्यादा हैं वो सॉल्वेंट है, जिसके मोल कम है वो सॉल्यूट है। कहते हैं सर दोनों के मोल बराबर आ जाए तो, यदि दोनों के मोल्स बराबर आ जाए तो हम फिजिकल स्टेट से बता सकते हैं। एक सॉलिड है एक लिक्विड है, तो liquid will be taken as solvent and solid is taken as solute, यदि दोनों के मोल्स सेम है। कहते हैं सर दोनों ही लिक्विड हैं तो आप क्या करेंगे? अब दोनों ही लिक्विड हैं बेटा तो आप ये देखेंगे क्या उसमें वाटर तो नहीं है। यदि उसमें वाटर है तो water is taken as solvent, क्योंकि H2O को अपन यूनिवर्सल सॉल्वेंट मानते हैं। तो ऐसी कंडीशन में हम सॉल्वेंट किसे लेंगे? H2O को लेंगे। तो याद रखिएगा बेटा कि हमेशा सॉल्वेंट के मोल ज़्यादा होने चाहिए, पर मोल बराबर होने पर यदि H2O किसी लिक्विड के साथ है तो H2O is taken as solvent, और सॉलिड और लिक्विड हैं तो liquids are taken as solvent. Solute के लिए मैंने कहा एक से ज़्यादा हो सकते हैं। कैसे?
मैंने NaCl को पानी में डाला तो water is solvent, NaCl is solute. फिर मैंने थोड़ा सा लाइम नींबू डाल दिया, सिट्रिक एसिड कह सकते हैं। तो जो आपने थोड़ा सा नींबू डाला है वो सॉल्यूट होगा। तो सॉल्यूट दो हो गए, नींबू हो गया और साल्ट हो गया। मैंने थोड़ी शुगर भी डाल दी तो शुगर भी क्या हो गया, सॉल्यूट हो गया। तो याद रखिए सॉल्यूट एक से ज़्यादा हो सकते हैं, पर सोल्यूशन में जो सॉल्वेंट होगा वो हमेशा कितना होगा, केवल एक होगा। क्या इतनी बात समझ में आती है बेटा? एक सोल्यूशन होमोजीनियस मिक्सचर होता है दो या दो से ज़्यादा कंपोनेंट्स का, one of which is called solute and another is called solvent. वो कंपोनेंट जो लेस अमाउंट में, लेस मोल्स में प्रेजेंट होता है उसे अपन सॉल्यूट कहते हैं, जिसके मोल्स ज़्यादा होते हैं उसे हम सॉल्वेंट कहते हैं हमेशा। क्लियर है? चलिए थोड़ा सा इसी में आगे बढ़ना चाहूँगा, तो मैं ज़रा अमाउंट्स और इन सबको हटा देता हूँ। इतना तो आप समझ ही गए हैं कि सॉल्यूट कौन है, इतना भी आप समझ गए हैं कि सॉल्वेंट कौन है। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ जाते हैं। अब इसी को क्या कहता है सुनिएगा। तो आपने ये बोला है कि आपके पास एक कंपोनेंट क्या है, सॉल्यूट, दूसरा कंपोनेंट क्या है, सॉल्वेंट, और इन दोनों को मिलाने से आपको जो चीज मिल रही है उसे आपने क्या नाम दिया है, सॉल्यूशन। देख वैसे तो सॉल्यूट का अमाउंट हमेशा सॉल्वेंट के अमाउंट से कम है, लेकिन वो कह रहा है कि solute is very less, solute का अमाउंट काफी कम है, सॉल्वेंट हमेशा ही ज्यादा होता है, ऑलवेज मोर। तो कहते हैं ऐसी कंडीशन में जो आपका सोल्यूशन होता है it is said to be dilute solution या लेस कंसंट्रेटेड सोल्यूशन। आगे बढ़ जाते हैं, यदि आप सॉल्यूट को मोर ले लेते हैं और सॉल्वेंट तो हमेशा होता ही मोर है बेटा, अब इन दोनों में इस समय भी सॉल्वेंट ही ज्यादा है, तो solution is said to be concentrated solution या लेस डाइल्यूट मोर कंसंट्रेटेड, ऐसे भी बोल सकते हैं। तो सोल्यूशन कहला, कैसा कहलाएगा, कंसंट्रेटेड सोल्यूशन। यानी ये सोल्यूशन डाइल्यूट होगा या ये सोल्यूशन कंसंट्रेटेड होगा, इसे डिसाइड कौन कर रहा है? ये तो सेम रखा है, देखिए मैंने इसमें तो कोई चेंज नहीं है, लेकिन ये चेंज हो रहा है। यानी किसका अमाउंट डिसाइड करता है कंसंट्रेशन को, सॉल्यूट का अमाउंट। तो जब भी हमसे पूछा जाता है कि what is the mean of concentration, कि कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन क्या चीज होती है, तो हमेशा हम डिफाइन करेंगे कि कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन का मतलब होता है it is the amount of solute. किसका अमाउंट बेटा? सॉल्यूट का amount. It is the amount of solute present in, present in specified, यानी specific, specified amount of solution और सॉल्वेंट।
यानी आप या तो सोल्यूशन में निकालते हैं या आप किसमें, सॉल्वेंट में निकालते हैं। और यहाँ पर ये जो अमाउंट ऑफ सॉल्यूट अपन बोल रहे हैं, ये अमाउंट कुछ भी हो सकता है बेटा। ये अमाउंट सॉल्यूट का ग्राम वेट हो सकता है, ये अमाउंट सॉल्यूट के मोल्स हो सकते हैं, ये अमाउंट सॉल्यूट का वॉल्यूम हो सकता है यदि आपका सॉल्यूट गैस या लिक्विड है, यही अमाउंट आपका ग्राम मोल या ग्राम इक्विवेलेंट भी हो सकता है। तो सॉल्यूट कुछ भी ले सकते हैं, सॉल्यूट का आप ग्राम वेट ले सकते हैं, मोल ले सकते हैं, वॉल्यूम ले सकते हैं, ग्राम इक्विवेलेंट्स ले सकते हैं, आप किसी को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कोई भी अमाउंट ऑफ सॉल्यूट जो कि स्पेसिफाइड अमाउंट ऑफ सोल्यूशन या सॉल्वेंट में प्रेजेंट होगा, बस वही कहलाएगी उसकी कंसंट्रेशन। जैसे कहते हैं ना मोलैरिटी, तो मोलैरिटी में क्या निकालते हो, मोल्स, कितने में, एक लीटर सोल्यूशन में। तो हमने कहा मोलैरिटी क्या है, मोल्स ऑफ सॉल्यूट। क्या है, मोल्स ऑफ सॉल्यूट, कितने में, एक litre, specified amount of solution में। क्या बात समझ में आई बेटा? परसेंटेज कितने में निकलती है, सौ में। फ्रैक्शन कितने में निकलता है, एक में। तो सारी चीजें निकाली जाएँगी किसमें, किसी स्पेसिफाइड अमाउंट ऑफ सोल्यूशन या सॉल्वेंट में। और किसकी चीजें निकाली जाएँगी, सॉल्यूट की, gram weight, mole, volume, gram equivalent. तो इसे बोलेंगे कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन। यानी मोटी मोटी भाषा में कंसंट्रेशन का मतलब हम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट बताते हैं। यदि हमसे कहता है कि मोलैरिटी निकालिए तो मोल ऑफ सॉल्यूट निकालते हैं। नॉर्मेलिटी बताइए, ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ सॉल्यूट बताते हैं। स्ट्रेंथ बताइए, ग्राम वेट ऑफ सॉल्यूट बताते हैं। हमेशा याद रखिए जिसे हम बताते हैं, जिसे कंसंट्रेशन कहते हैं, वो हमेशा अमाउंट ऑफ सॉल्यूट होता है। यानी कंसंट्रेशन निकालनी है तो दिमाग में एक चीज बिठा लीजिए कि आपको अमाउंट निकालना है सॉल्यूट का किसी सोल्यूशन में, और सोल्यूशन का अमाउंट जो होगा वो स्पेसिफाइड होगा या सॉल्वेंट में, और सॉल्वेंट का जो अमाउंट होगा वो भी स्पेसिफाइड होगा, तो उसे बोल देंगे कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन। आइए मिलते हैं, कैसे निकालते हैं अमाउंट ऑफ सॉल्यूट और स्पेसिफाइड अमाउंट ऑफ सोल्यूशन या सॉल्वेंट कैसे लेते हैं, आइए ये भी मैं आपको सिखाता हूँ। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। तो डाइल्यूट सोल्यूशन, कंसंट्रेटेड सोल्यूशन समझ गए क्या होते हैं। कंसंट्रेशन का मतलब आपको समझ में आ गया होगा बेटा कि हमें अमाउंट निकालना है किसका, सॉल्यूट का। मैं आपको दस सेकंड्स दे रहा हूँ, बोर्ड देख लीजिए, कुछ लिखना हो लिख लीजिए, फिर अपन आगे चलेंगे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और सबसे पहली कंसंट्रेशन की बात करते हैं। सबसे पहला जो कंसंट्रेशन का मेथड होता है, it is called percentage concentration और से परसेंटेज मेथड।
देखिए, जब भी बात परसेंटेज की आती है तो ये वो टर्म है जिसे अपन बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। भैया कितने परसेंट नंबर आए, है ना, कॉमन सा क्वेश्चन। क्लास फर्स्ट में पढ़ते हो, चाहे सेकंड में पढ़ते हो, चाहे थर्ड में पढ़ते हो, एलकेजी में पढ़ते हो, किसी में पढ़ते हो, कितना परसेंट आया लोग पूछते थे ना। तो what is the mean of percentage? आप किसी भी चीज को यदि आप आउट ऑफ हंड्रेड निकाल दें, आउट ऑफ हंड्रेड, तो उसे बोल देते हैं परसेंटेज। सौ रुपए थे, दस खर्च हो गए, कितना परसेंट खर्च हो गया? दस परसेंट। कितना बचा? नब्बे परसेंट। सौ में निकालना है, दस में दो नंबर आए, कितना परसेंट हुआ भैया? दस में दो आए तो सौ में बीस, ट्वेंटी परसेंट। निकालना सौ में है, सौ में किसी भी चीज को निकाल दीजिए, वो कहलाता है परसेंटेज। इसका मतलब ये हुआ, यदि मुझे किसी का परसेंटेज निकालना है आउट ऑफ हंड्रेड, तो मैं ऐसे बोल सकते हैं कि उसका अपॉन टोटल, और क्योंकि सौ में निकालना है तो इंटू हंड्रेड। कहते सर उसका क्या, जो निकालना है। जैसे मैथ में तुम्हारे नंबर आए हैं पाँच आउट ऑफ टेन, कहता है परसेंटेज बताइए कितना है। तो मैथ के नंबर यानी उसके जिसके निकालने हैं कितने हैं, पाँच नंबर, टोटल कितने में आए हैं, दस में, इंटू सौ, ठीक, एक जीरो से जीरो कट गया, पाँच इंटू दस बराबर पचास, कितने आए, फिफ्टी परसेंट। तो ये उसका क्या है, कुछ भी, ये उसका मार्क्स हो सकते हैं, नंबर हो सकते हैं, उसका वेट हो सकता है, उसका वॉल्यूम हो सकता है, उसके मोल्स हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। और नीचे क्या है, टोटल, या ऊपर उसका मोल, नीचे total mole into hundred mole percent, उसका weight total weight into hundred weight percent, उसका weight total volume into hundred weight by volume, उसका volume total volume into hundred volume percent. यानी परसेंट में आप बस क्या लेंगे, उसका अपॉन टोटल इंटू हंड्रेड। या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि it is the amount of solute, क्योंकि कंसंट्रेशन सॉल्यूट का ही तो अमाउंट है। अब यह अमाउंट नंबर भी हो सकते थे आपके लिए, फिलहाल मैं सॉल्यूट के लिए अमाउंट लिख देता हूं। Amount of solute present in hundred amount, hundred amount of solution, यानी किसी सोल्यूशन के हंड्रेड अमाउंट में जो भी चीज मौजूद होगी वही कहलाएगी परसेंटेज कंसंट्रेशन। और फार्मूला हमारा ये होगा, जैसे उसने कहा इस फार्मूले का सर यूज कैसे करेंगे, तो कितने सारे तरीके से मैं इसको यूज कर सकता हूँ। देखना, उसने बोला उसके mole divided by total mole, देखते रहे ना, इंटू सौ, क्या कहलाएगा भैया ये, it is called percentage by mole, या क्या कहेंगे मोल परसेंट, या परसेंट बाई मोल, एक ही बात है। फिर देखना, उसका weight upon total weight into hundred, क्या कहलाएगा भैया? वेट परसेंट या परसेंटेज बाई वेट। अब वेट परसेंट बोल सकते हैं। अब उसने बोला उसका वेट टोटल वॉल्यूम इंटू हंड्रेड, तो आप बोलेंगे परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम, नीचे वॉल्यूम है ऊपर वेट है, तो परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम। जैसे उसने बोला उसका weight upon total volume into hundred, तो ये किसके बराबर हुआ? परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम। यदि वो कहे उसका volume upon total volume into hundred, तो किसके बराबर? वॉल्यूम परसेंट या परसेंटेज बाई वॉल्यूम। बोल बेटा बात समझ में आई है? यानी उसका अपॉन टोटल इंटू हंड्रेड बराबर परसेंटेज है। अब उसका कुछ भी ले लीजिए, उसके mole upon total mole into सौ मोल परसेंट, उसका weight total weight weight percent, उसका weight total volume weight by volume percent, उसका volume total volume into hundred percent volume या वॉल्यूम परसेंट, जो भी ले लेंगे उसका परसेंटेज, उसके number upon total number into सौ परसेंटेज नंबर, मार्क्स परसेंटेज। क्लियर है बेटा? तो ये कहलाती है परसेंटेज मेथड। तो इसमें ढेर सारी आपके सामने है, परसेंटेज बाय वेट है, परसेंटेज बाय मोल है, परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम है। आइए सभी को देख लेते हैं वन बाय वन। तो एक तो ये हो गया, इसे आपने नाम दे दिया है मोल परसेंट। एक ये हो गया, इसे आपने वेट परसेंट बोल दिया है। एक ये हो गया, इसे आपने वेट बाय वॉल्यूम परसेंट बोल दिया है। एक ये हो गया, इसे आपने वॉल्यूम परसेंट बोल दिया है। अब मान लो मैं यहाँ पे बोलूँ वेट परसेंट क्या है, तो आप बोलेंगे gram weight of solute in hundred gram of solution, यानी यहाँ भी अमाउंट क्या लेंगे वेट, यहाँ भी अमाउंट क्या लेंगे वेट। तो gram of solute in hundred gram of solution क्या हो जाएगा, परसेंटेज बाई वेट, ऐसी बोलेंगे ना। तो चलिए मैं एक एक को डिफाइन करना शुरू करता हूँ। ठीक, मोल परसेंट की मुझे अभी ज़रूरत नहीं है, मैं इससे स्टार्ट करता हूँ, बस इन दो को देख लेता हूँ क्योंकि यही दो हमारे काम के। नज़र डाल लीजिए, बना लीजिए। मैंने सभी टाइप के परसेंटेज आपको दिखाए हैं जो सोल्यूशन में इस्तेमाल होंगे, पर मैं एक एक करके इन्हें अलग अलग करके भी आपको बताने जा रहा हूँ। नज़र डाल लीजिए, आसान सा फार्मूला था, उसका upon total into hundred is called percentage. किसी चीज़ को सौ में निकालिए वो कहलाता है परसेंटेज हमेशा। बनाइए, अब हम एक एक करते हैं। जैसे सपोज करिए, सबसे पहले मैंने बात की किसकी, परसेंटेज बाई वेट इसके। तो हमने जो फॉर्मूला लिखा था, याद है क्या लिखा था? हमने बोला उसका वेट, उसका यानी सॉल्यूट का वेट, परसेंटेज बाई वेट। तो चलिए हम ऐसे लिखेंगे ना, उसका वेट, उसका यानी सॉल्यूट का वेट। तो मैं यहाँ पे सॉल्यूट का ही वेट लिख देता हूँ, इसे हटा के क्या लिख देते हैं, वेट ऑफ सॉल्यूट, उसका weight divided by weight of solution, solution का वेट मल्टीप्लाइड बाई 100, ये हो गई परसेंटेज बाई वेट। क्लियर है बेटा? डिफाइन करेंगे तो कैसे डिफाइन करेंगे ऊपर की लैंग्वेज को, ऐसे डिफाइन करेंगे, इट इज वेट या ग्राम वेट लिख देता हूं, इट इज वेट यानी ग्राम वेट लिख देता हूं of solute present in 100 gram of solution. लीजिए 100 ग्राम सोल्यूशन में जितने ग्राम सॉल्यूट होगा वही उसका वेट परसेंटेज कहलाएगा। जैसे समझने के लिए I am taking a question, example एक ले रहा हूं, पुराना सा एग्जाम्पल है, कह रहा है 46% C two H five O H aqueous by weight, कहते हैं 46% aqueous solution of ethyl alcohol by weight दिया गया है। कह रहा है बताइए moles of alcohol in the solution, alcohol के सोल्यूशन में कितने मोल्स हैं? तो आप कैसे बोलेंगे जरा बताइएगा। आपके पास सोल्यूशन है aqueous C two H five O H, but the mean of aqueous solution, aqueous solution का मतलब आपके पास दो चीजें हैं बेटा, एक सॉल्यूट और एक सॉल्वेंट। तो मेरे ख्याल से यदि मैं पूछूँ कि सॉल्यूट कौन है और सॉल्वेंट कौन है, तो बड़े आराम से आप बता देंगे बेटा कि सॉल्यूट कौन है, C two H five O H, और सॉल्वेंट कौन है, एच टू ओ यानी वाटर। पक्का? अब आपको जो दिया है उस पर आ जाइए, बताइए अल्कोहल कितना परसेंट दिया है, 46%। वाटर कितना हो जाएगा बेटा, 100 से घटा दीजिए 54%। इसका मतलब परसेंट का मतलब क्या है, ग्राम वेट ऑफ सॉल्यूट, यानी कितने ग्राम, 46 ग्राम। कितने में, 100 ग्राम सोल्यूशन में। तो ये कितने ग्राम हो गया, दोनों को जोड़ दे, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट, 100 ग्राम आ जाएगा सोल्यूशन आ गया। पर उसने ग्राम नहीं पूछे, उसने मोल पूछे हैं। तो मोल निकालने के लिए डिवाइडेड बाई मॉलिक्यूलर वेट 46 डिवाइडेड बाई मॉलिक्यूलर वेट 18, तो बता भाई अल्कोहल के कितने मोल्स आ गए, 1 मोल। सही है। वाटर के कितने मोल आ गए, 3 मोल। क्वेश्चन में क्या पूछा था, मोल ऑफ अल्कोहल, आंसर आ गया 1। यदि मोल ऑफ वाटर पूछता तो आंसर आ जाता 3।
अब इसी क्वेश्चन में मान लो वो पूछ लेता कि 46% अल्कोहल बाई वेट था, तो बताइए मोल परसेंट ऑफ अल्कोहल क्या होगा। मान लो इसी में वो क्वेश्चन में कह दे कि बताइए मोल परसेंट ऑफ अल्कोहल कितना है, मोल परसेंट ऑफ अल्कोहल बता दीजिए कितना है, तो क्या कहेंगे, अल्कोहल के मोल अपॉन टोटल मोल, एक प्लस तीन चार इंटू हंड्रेड, तो ये क्या बन गया मोल परसेंट, कितना आ गया बेटा 25% बाई मोल। तो ये जो 25% आया है इसे आप मोल परसेंट बोल सकते हैं। क्या बोलेंगे, 25% बाई मोल। लीजिए इसी को मोल परसेंट भी बोल सकते हैं। यदि वो पूछता तो उसने मोल परसेंट नहीं पूछा था, उसने केवल क्या पूछा था, मोल ऑफ अल्कोहल बताइए। तो ये होता है सबसे पहला तरीका परसेंटेज बाय वेट। उसने आपको 46% बाई वेट दिया था, यानी 100 ग्राम सोल्यूशन है जिसमें 46 ग्राम तो हो गया अल्कोहल और बचा हुआ 54 ग्राम हो गया आपका सॉल्वेंट यानी H2। Question समझ में आया बेटा? What the mean of percentage by weight बना डालिए, इसे कहते हैं परसेंटेज बाय वेट। बिल्कुल आसान होता है, कुछ भी नहीं है। परसेंट का मतलब ही एक है बस, उसका अपॉन टोटल मल्टीप्लाइड बाई 100, उसके मोल टोटल मोल 100 से मल्टीप्लाई मोल परसेंट, उसका वेट टोटल वेट इंटू 100 वेट परसेंट। सिंपल सा तरीका है और कुछ भी नहीं है। हटा दिया जाए। ये था परसेंटेज बाय वेट। आइए आगे चलते हैं। एक और दिया जाता है, नॉर्मली कुछ ना दिया हो तो यही माना भी जाता है, it is percentage weight by volume. यदि आपको कुछ नहीं दिया गया तो हम यही मानते हैं कि परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम, जैसे कहना 6% यूरिया सोल्यूशन, तो कुछ नहीं लिखा उसने, बाई वेट है कि वेट बाई वॉल्यूम, तो वेट बाई वॉल्यूम ही मानते हैं। ये याद रखिए, सोल्यूशन टर्म यूज किया है। तो इसका मतलब क्या हुआ वेट बाई वॉल्यूम, यानी इसका मतलब हुआ है उसका, यानी किसका, सॉल्यूट का वेट। पूरा हिंदी में लिख देता हूं मैं आपको, क्या लिखेंगे हिंदी में, वेट ऑफ सॉल्यूट, और कौन सा weight, gram weight, divided by weight of solution, पूरे सोल्यूशन का वेट मल्टीप्लाइड बाई 100। छोटी सी गलती हो गई है मुझसे, वेट बाई वॉल्यूम लेना है, मैंने वेट बाई वेट ले लिया, तो आप बोलेंगे it is volume of solution. यदि ग्राम में है तो नॉर्मली वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन किसमें लेते हैं, एमएल में, नॉर्मली एमएल में लेते हैं। तो क्या मिल गया आपको बेटा, ये वेट बाई वॉल्यूम सोल्यूशन। हम इसे हिंदी में कैसे डिफाइन करेंगे, हिंदी में ऐसे डिफाइन करेंगे, देखना भैया, कहते हैं it is the gram weight of solute, gram weight of solute present in Hundred volume, hundred volume usually क्या लेते हैं, एमएल ऑफ सॉल्यूशन। कहते हैं यदि हम सौ लीटर ले लें तो, तो भी परसेंटेज होगा, पर बस वॉल्यूम आपने लीटर में ले लिए। हम प्रेफर्ड करते हैं किसमें, मिलीलीटर में, जब कुछ ना दिया जाए। जैसे फॉर एग्जाम्पल, फिर से एक एग्जाम्पल ले लेते हैं इसका। जैसे उसने बोला सिक्स परसेंट यूरिया सॉल्यूशन, बस केवल इतना दिया और कुछ नहीं दिया। तो इसका सिंपल सा मतलब है कि ये जो परसेंटेज है ये क्या है, वेट, ग्राम वेट। यानी हम बोलेंगे कि हमारे पास छः ग्राम यूरिया है, छः ग्राम यूरिया किसमें है, इन हंड्रेड एम एल ऑफ सॉल्यूशन में, इन हंड्रेड एम एल ऑफ सॉल्यूशन में। ये मतलब होता है परसेंटेज बाय वॉल्यूम का। यदि वो कहे कि बताइए एक लीटर में कितने ग्राम होगा, तो छः ग्राम कितने में, सौ एम एल में, तो एक लीटर में हो जाएगा साठ ग्राम। समझ में आया बेटा? तो जब भी कभी आपको परसेंटेज दिया जाए खाली, तो आप उसे वेट बाय वॉल्यूम मानते हैं, और वो आपको बताता है weight of solute present in hundred volume of solution, ऐसे करके। अब कहते हैं सर क्या परसेंटेज बाय वेट को परसेंटेज बाय वॉल्यूम में कन्वर्ट किया जा सकता है? बिल्कुल आसान सा काम है, बच्चों का खेल है। वेट और वॉल्यूम को एक दूसरे में कन्वर्ट किया जा सकता है यदि आपके पास क्या हो, डेंसिटी। क्यों? क्योंकि आपने पढ़ा होगा कि what is the density, तो डेंसिटी बराबर होती है वेट बाई वॉल्यूम, याद है ना? तो डेंसिटी बराबर होती है वेट बाई वॉल्यूम। यदि हमें डेंसिटी पता है तो हम वेट को वॉल्यूम में और वॉल्यूम को वेट में कन्वर्ट आसानी से कर सकते हैं। कैसे, ये मैं आपको भी सिखाता हूं दो मिनट में। पहले एक नज़र इस पे डाल लीजिए जो बोर्ड पे लिखा है। क्या आपको परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम समझ में आया है बेटा? हम इसे यूज़ करेंगे आगे मोलैरिटी निकालने में, स्ट्रेंथ निकालने में। क्लियर है? हटा दिया जाए। चलिए आगे बढ़ें, उससे पहले एक इंपॉर्टेंट टिप से मिलते हैं, एक छोटी सी ज्ञान की बात। It is important tip. क्या कहती है सुनिएगा। कहती है कि यदि आपको कभी परसेंटेज बाई वेट दिया जाता है, बाई वेट का मतलब होता है डब्ल्यू अपॉन डब्ल्यू, समझ गए ना, यानी वेट अपॉन वेट, ऊपर किसका वेट, सॉल्यूट का, नीचे किसका वेट, सॉल्यूशन का। और कह रहा है कि आप इसे कन्वर्ट करना चाहते हैं किसमें, percentage by weight upon volume में, तो आप आराम से एक दूसरे में बदल सकते हैं। कैसे? यदि आप इसको मल्टीप्लाई कर दें किससे, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन से। किससे? सॉल्यूशन की डेंसिटी से। तो क्या मिल जाएगा? बाई वेट कन्वर्ट हो जाएगा वेट बाई वॉल्यूम में। और इसको रिवर्स लाना है तो आप रिवर्स कर दीजिए। यदि इसको इसमें कन्वर्ट करना है तो जहां मल्टीप्लाई किया था वहां डिवाइड कर दीजिए बाई डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन, उसी सॉल्यूशन की डेंसिटी से। सवाल है सर ये आया कहां से? देख बड़ा आसान है, कोई एक पकड़ ले। मान ले कि हमने परसेंटेज वेट बाई वेट लिया या परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम लिया, हम कोई एक लेंगे इनमें से, ठीक है। तो जरा सोचिएगा कि यदि हमारे पास वेट अपॉन वॉल्यूम ये है, इसके साथ रिलेशन चाहिए, तो देखना ध्यान से, ये क्या लिखा है? वॉल्यूम, और डेंसिटी हमें गिवन है। तो सबसे पहले ये बता दें what is density. तो डेंसिटी बराबर होती है मास अपॉन यानी वेट अपॉन वॉल्यूम। तो वॉल्यूम बराबर कितना होगा ये बता दें। तो वॉल्यूम बराबर हो जाएगा वेट अपॉन डेंसिटी, सही है ना। तो मैं इस वॉल्यूम को हटा देता हूं, ध्यान से देखना किसके बराबर आ गया, वेट डिवाइडेड बाई वॉल्यूम की जगह रख देता हूं वेट अपॉन डेंसिटी। तो वेट अपॉन डेंसिटी, तो डेंसिटी कहाँ गई, यहां पे, बोल भाई आ गई। इसका मतलब यदि अपने पास परसेंटेज बाई वेट यानी वेट बाई वेट है और उसमें अपन किससे मल्टीप्लाई कर दे, डेंसिटी से, तो अपने को क्या मिल गया, वेट बाई वॉल्यूम। देख दोनों बराबर है ना, यानी वेट बाई वेट को यदि हम डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर दें तो क्या मिल जाता है, वेट बाई वॉल्यूम। और रिवर्स करना है तो यही डेंसिटी इधर कहाँ जाएगी, वन अपॉन में डिवाइड कर दे, किसमें डिवाइड कर दे, यानी वेट बाई वॉल्यूम में वन बाई डी कर दे, तो किसके बराबर, वेट बाई वेट के। यानी यदि ये दिया है और ये निकालना है तो डिवाइड कर दो, ये दिया है ये निकालना है तो मल्टीप्लाई कर दो, कोई एक पकड़ ले। मैंने वेट बाई वॉल्यूम पकड़ा, ये वाला रिलेशन चाहता था दोनों में, तो वॉल्यूम बराबर किसके होता है, मास अपॉन डेंसिटी। मास की जगह वेट लिया, वेट अपॉन डेंसिटी मैंने यहाँ रख दिया, वेट अपॉन डेंसिटी, डेंसिटी ऊपर आ गई, तो वेट अपॉन वॉल्यूम बराबर weight upon weight into density, यानी ये क्या है, वेट अपॉन वेट, इसमें यदि हम डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर दें तो क्या बन जाता है, वेट अपॉन वॉल्यूम। क्या बात समझ में आई है? तो ये जो मैंने डिराइव किया है ये इंपॉर्टेंट नहीं है बेटा, ये याद रखिए, इसकी इंपॉर्टेंस नहीं है। मैं चाहता हूं कि आप इसे बिल्कुल डायरेक्ट याद रखें। यदि परसेंटेज बाई वेट आपको गिवन है, उसमें हम डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वो वेट बाई वॉल्यूम हो जाता है, या वेट बाई वॉल्यूम हमें गिवन है उसे हम डेंसिटी से डिवाइड कर देते हैं तो परसेंटेज बाई वेट या वेट बाई वेट हो जाता है। तो इस तरीके से हम परसेंटेज बाई वेट को परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम में आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये पहली कंसंट्रेशन थी जिसे आपने क्या नाम दिया था बेटा, परसेंटेज मेथड। आइए हम दूसरी कंसंट्रेशन पर चलते हैं। दूसरी कंसंट्रेशन का नाम होता है फ्रैक्शन कंसंट्रेशन, या हम इसे बोल देते हैं फ्रैक्शन। फ्रैक्शन को हिंदी में बोलते हैं हिस्सा।
कि एक में से उसे कितना हिस्सा मिलेगा। तो जैसे परसेंट में आपने बोला था कि परसेंटेज आउट ऑफ हंड्रेड निकलता है, फ्रैक्शन यानी हिस्सा हमेशा आउट ऑफ वन निकलता है। जैसे आपने बोला था कि उसका अपॉन टोटल, इसे सौ से मल्टीप्लाई कर दिया था तो ये परसेंटेज हो गया, तो सौ में निकला। यदि मैं इसमें से सौ को हटा दूं तो अब ये एक में आ गया। इसका मतलब जहां भी फ्रैक्शन की बात आएगी वहां क्या यूज करेंगे, उसका अपॉन टोटल। अब ये उसका अपॉन टोटल है क्या चीज, जो भी आपको निकालना हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल देखना इसको ध्यान से, वो कह रहा है उसके mole divided by total mole बराबर उसका मोल फ्रैक्शन, एक्स से रिप्रेजेंट कर दिया उसको मैंने, क्या बोल दिया, उसका एमएफ यानी मोल फ्रैक्शन। देखना उसका वेट, टोटल वेट, उसका मास फ्रैक्शन, उसका वॉल्यूम, टोटल वॉल्यूम, उसका वॉल्यूम फ्रैक्शन। यानी बस इतना सा काम करना है हमें, उसका अपॉन टोटल कर देना है, आपको कौन सी कंसंट्रेशन मिल जाएगी, फ्रैक्शन कंसंट्रेशन। जैसे यदि वो कहता है कि फ्रैक्शन कंसंट्रेशन को लैंग्वेज में क्या बोलेंगे, तो आप ऐसे बोल सकते हैं बेटा चल हमारे कोर्स में मोल फ्रैक्शन है, मैं उसी को ले लेता हूँ। जैसे सपोज करिए उसने बोला है मोल फ्रैक्शन, क्या बोला है बेटा, मोल फ्रैक्शन, कैपिटल एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं किसी भी चीज के मोल फ्रैक्शन को। तो जैसे अभी मैंने बोला कि यदि मोल फ्रैक्शन निकालना है तो कैसे निकालेगा, जिसका निकालना है उसके मोल और इसे डिवाइड कर दीजिए, <coughs> सॉरी, और इसे डिवाइड कर दीजिए किससे, टोटल मोल्स से, तो क्या मिल जाएगा, उसका मोल फ्रैक्शन। पहली बात। दूसरी बात पे आ जाए, यदि वो कहता है कि डिफाइन करिए क्या होता है मोल फ्रैक्शन, तो आप कहेंगे कि it is the moles of solute present in total one mole of solution. यानी टोटल सॉल्यूशन का एक मोल होना चाहिए, उसमें सॉल्यूट के जितने मोल्स हैं बस वही कहलाएगा उसका मोल फ्रैक्शन। यानी हम ये कह सकते हैं कि जो moles of solute plus moles of solvent होने चाहिए वो किसके बराबर होना चाहिए, वन के। तो हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जो मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट होगा प्लस जो मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट होगा किसी भी सॉल्यूशन में, वो हमेशा इक्वलाइज होगा वन के बराबर। कहते सर ऐसा क्यों? बड़ा आसान है समझना। सपोज कर लेते हैं कि हमारे पास यहाँ पे कहीं एक सॉल्यूशन है, ध्यान से देखना, एक सॉल्यूशन है जिसमें ए मोल और बी मोल सॉल्यूट्स के दिए गए, ठीक है, ए मोल सॉल्यूट और बी मोल सॉल्वेंट के दिए गए हैं। ध्यान से देखना, कह रहे what is the mole fraction of solute. Solute का मोल फ्रैक्शन बताइए, तो कैसे निकालोगे बता भाई? सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन, तो सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन बराबर सॉल्यूट के मोल्स अपॉन टोटल मोल्स। क्या मैंने सही लिखा? But the mole fraction of solvent, solvent का मोल फ्रैक्शन बता भाई कैसे निकालेगा? सॉल्वेंट के मोल अपॉन टोटल मोल, दोनों को जोड़ दे तो एक्स ऑफ सॉल्यूशन बराबर कैसे निकालेगा? सॉल्यूट के मोल यानी A upon A plus B plus B upon A plus B, लीजिए ए प्लस बी ऊपर आ गया, बी प्लस ए कैंसिल हो गया, बराबर आ गया 1। थोड़ी सी मैथ्स लगा ले, बस दोनों को जोड़ना है, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट को। तो mole fraction of solute plus mole fraction of solvent को जब जोड़ा तो किसके बराबर आया? 1 के। तो कोई भी आपको सॉल्यूट दिया हो, कोई भी आपको सॉल्वेंट दिया हो, यदि आपके पास उनके मोल फ्रैक्शंस हैं तो उनके मोल फ्रैक्शन का सम हमेशा 1 के बराबर होता है। लीजिए, हमारे काम का था नहीं है, बस मैंने ऐसे ही लिख दिया था। हमें केवल इतना याद रखना है, सॉल्यूट के मोल फ्रैक्शन प्लस सॉल्वेंट का मोल फ्रैक्शन किसके बराबर होगा? हमेशा 1 के बराबर, याद रखिएगा। तो कोई भी मोल फ्रैक्शन हो, चाहे वो सॉल्यूट का हो चाहे सॉल्वेंट का हो, किसी का भी हो, वो हमेशा 1 से कम होगा। क्यों? टोटल 1 है तो mole fraction solute plus solvent 1 के बराबर है, तो सॉल्यूट भी 1 से कम होगा, सॉल्वेंट भी 1 से कम होगा। जब दोनों जुड़ेंगे तभी तो 1 आएगा ना बेटा। क्लियर है? यानी किसी मिक्सचर में, किसी सोल्यूशन में, चाहे वो सॉल्यूट हो चाहे वो सॉल्वेंट हो, उनके मोल फ्रैक्शंस की वैल्यू हमेशा 1 से कम होती है। क्वेश्चन कैसे आते हैं और उन्हें करते कैसे हैं, मुझे ये सीखना है। तो चलिए मैं क्वेश्चन करने के लिए अलग से ट्रिक्स भी लूँगा, पर पहले ज़रा देखना चाहते हैं कि यदि क्वेश्चन आएगा तो हम करेंगे कैसे। देखिए पहला क्वेश्चन, वो कह रहा है क्वेश्चन में कि एक कोई कंटेनर था, ये रहा, इस कंटेनर में उसने 16 ग्राम ऑक्सीजन भर ली, उसने इस कंटेनर में 16 ग्राम सी एच फोर यानी मीथेन भर ली, और उसने इसी कंटेनर में 16 ग्राम, बल्कि ग्राम बदल देते हैं किसी के, उसने 8 ग्राम, सपोज करिए उसने 8 ग्राम हाइड्रोजन ले ली। चलेगा? कह रहे mole fraction of all gases बताइए क्या होगा। सभी गैसेस का मोल फ्रैक्शन निकालना है। तो देखिए मोल फ्रैक्शन निकालने के लिए फार्मूला है उसके मोल अपॉन टोटल मोल, पर यहाँ हमारे पास मोल्स नहीं है बेटा, ध्यान से देखो हमारे पास वेट है। तो पहला काम हम क्या करेंगे, सबके मोल्स निकाल लें। मोल कैसे निकालोगे जरा बताना।
ऑक्सीजन का मॉलिक्यूलर वेट 32 है तो 16 को 32 से डिवाइड करिए। हाइड्रोजन का 2 होता है तो सॉरी इधर 8 को 2 से डिवाइड करिए। मेथेन का 16 होता है तो 16 से डिवाइड करिए। तो सबके मोल्स आपके पास आ गए। तो मेरे ख्याल से ऑक्सीजन के मोल्स आपके पास कितने आए, हाफ यानी 0.5। मेथेन के मोल्स आपके पास कितने आए, 1.0, और ये मोल आपके पास कितने आए टोटल, 4 मोल। अच्छे से देख ले भाई, क्या इतनी बात समझ में आई। अब वो कहता है बताइए कि what will be the mole fraction of oxygen. सबसे पहले तो ऑक्सीजन के मोल कितने हैं बता दें, 0.5 डिवाइडेड बाई टोटल मोल्स कितने हैं, 4 प्लस 1 और 0.5 यानी 5.5। पक्का? क्या मैं दशमलव से दशमलव हटा दूं? हटा दीजिए। क्या आएगा, पाँच अपॉन पचपन यानी वन अपॉन इलेवन। तो वन अपॉन इलेवन किसका मोल फ्रैक्शन है, X of O two, oxygen का। वो कहता है बताइए what will be the mole fraction of hydrogen, hydrogen का मोल फ्रैक्शन कितना होगा। तो आप ऐसे बोलिए बेटा, हाइड्रोजन का मोल फ्रैक्शन निकालना है तो उसके मोल यानी हाइड्रोजन के कितने हैं, 4 डिवाइडेड बाई टोटल मोल्स कितने हैं, 5.5, यानी हाइड्रोजन का मोल फ्रैक्शन कितना हो गया बेटा, फोर अपॉन फिफ्टी फाइव। ये किसका मोल फ्रैक्शन है, हाइड्रोजन का। इसी तरह से पूछा है मेथेन का मोल फ्रैक्शन कितना होगा, तो मेथेन के मोल्स अपॉन टोटल मोल्स। और यदि तीनों को जोड़ देंगे, तीनों को, तो याद रखिएगा सम कितना आना चाहिए, 1। समझ में आया बेटा? यदि ग्राम दिया था और मोल फ्रैक्शन पूछा था तो पहले मैंने क्या निकाला, मोल्स निकाला, और मोल्स को निकालने के बाद उससे मोल फ्रैक्शन निकाला। सीधे मोल दे दिए जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। क्या समझ में आया है बेटा क्वेश्चन कैसे निकालेंगे? कोई डाउट तो नहीं है? क्या हम आगे बढ़ें? इसे हटाऊं? चलिए इसे हटा देते हैं। और इसे हटाने के बाद आइए मैं आपको एक बड़ी छोटी सी न्यूमेरिकल टिप बताता हूँ। इसे भी हटाई दूँ, क्वेश्चन तो समझ में आ ही गया है। एक बड़ी छोटी सी टिप बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। इंपॉर्टेंट टिप, इंपॉर्टेंट टिप ये कहती है कि जो मोल फ्रैक्शन होता है यानी एक्स, ये हमेशा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोल्स के, यानी जिसका मोल फ्रैक्शन ज़्यादा उसके मोल्स ज़्यादा। तो जो उनके मोल का रेशियो होगा वही उनके मोल फ्रैक्शन का रेशियो होगा। यानी यदि मुझे मोल्स का रेशियो पता चल जाए तो मोल फ्रैक्शन भी पता चल जाएगा। ध्यान से समझना इसका क्या मतलब है। इसका मतलब है कि यदि मोल दुगने हो गए तो मोल फ्रैक्शन दुगना हो जाएगा, मोल आधे हो गए तो मोल फ्रैक्शन आधा हो जाएगा, मोल चार गुने हो गए तो मोल फ्रैक्शन चार गुना हो जाएगा। ये तो मतलब है। सवाल है सर ये होता कैसे? तो एक बड़ा आसान है।
सपोज कर तुम्हारे पास दो कंपोनेंट हैं, एक ए है और एक कंपोनेंट बी है। मैंने माना मेरे पास इसके मोल एन ए हैं, इसके मोल एन बी हैं। बता what is the mole fraction of A? A का मोल फ्रैक्शन कितना होगा? तो ए के मोल्स अपॉन टोटल मोल्स यानी N A plus N B. कह रहे बताइए मोल फ्रैक्शन ऑफ बी कितना होगा? तो बराबर होगा बी के moles upon total moles N A plus N B. Yes और नो? अब दोनों को डिवाइड कर दीजिए। जैसे आप दोनों को डिवाइड करेंगे इससे ये कैंसिल हो गया, क्या मिलेगा बेटा? X A upon X B बराबर N A upon N B. इसका मतलब जो रेशियो मोल फ्रैक्शंस का है ए और बी का, वही रेशियो मोल्स का है। इसका मतलब X is directly proportional to N. भाई रेशियो जो है वही रेशियो इसका है, यानी यदि मोल फ्रैक्शन दुगना हो रहा है तो मोल दुगने हो जाएँगे, मोल फ्रैक्शन आधा हो रहा है तो मोल आधे हो जाएँगे। ये डेरिवेशन is not important, इसकी अपने को ज़रूरत भी नहीं है। अपने को इतनी टिप याद रखनी है केवल जो बोर्ड पे ऊपर लिखी है मैंने, इससे अपने को कुछ खास लेना देना है नहीं। हमें तो ये याद रखनी है बेटा कि यदि मोल दुगने तो मोल फ्रैक्शन दुगना। अब इसे क्वेश्चन में कैसे अप्लाई करेंगे समझना। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं फिर से। वो कह रहा है कि हमारे पास दो ग्राम हाइड्रोजन है, हमारे पास दो ग्राम हीलियम है, हमारे पास आठ ग्राम, बल्कि चलिए आठ ही ले लेते हैं, हमारे पास आठ ग्राम मीथेन है, ये हमें दिया गया है। ध्यान से समझना, तीन चीजें हैं, दो ग्राम हाइड्रोजन है, दो ग्राम हीलियम है और आठ ग्राम मीथेन है। कह रहा है मोल फ्रैक्शन बताइए सबके, mole fraction of all gases क्या होंगे। तो एक काम कर ले, पहले तुम सबके मोल निकाल लें वन बाई वन। मेरे पास कौन कौन सी गैसेस है जरा बताना। मेरे पास एक तो हाइड्रोजन है, एक हीलियम है और एक मीथेन है। पता हाइड्रोजन कितने ग्राम दिया है? दो ग्राम। हीलियम भी कितना है? दो ग्राम। मीथेन कितना है? आठ ग्राम। सही है। तो पहले मोल निकालने के लिए मॉलिक्यूलर वेट बता कितना होता है हाइड्रोजन का? दो, हीलियम का एटॉमिक वेट चार, मीथेन का मॉलिक्यूलर वेट सोलह। तो इसके मोल बता कितने आए? एक। इसका मोल कितना आया? पॉइंट फाइव। इसका मोल कितना आया? पॉइंट फाइव। सही है। क्या इन दोनों के मोल बराबर हैं? जल्दी बोल। हाँ, तो मोल फ्रैक्शन भी बराबर होगा। सही है ना? क्या ऊपर वाले का जो मोल है वो नीचे वाले के मोल का डबल है?
मोल देखना खाली तुम, डबल है, जी हाँ, तो ऊपर वाले का मोल फ्रैक्शन भी डबल होगा। यानी मैं किसी एक का मोल फ्रैक्शन निकाल दूं, सबके निकल आएंगे। भाई यदि इसका मोल फ्रैक्शन दो है तो इसका आधा हो जाएगा, हाफ, क्योंकि ये डबल है इससे। देख यदि मोल आधे तो मोल फ्रैक्शन आधा, तो एक का निकालते हैं। चल किसका मोल फ्रैक्शन निकाल ले बता, किसी एक का, क्या सी एच फोर का निकाल लें, सबसे आसान, बराबर सी एच फोर के mole point five upon total mole बता कितने आ भैया, वन प्लस पॉइंट फाइव मेरे ख्याल से टू पॉइंट जीरो, कितना मोल फ्रैक्शन आया वन बाई फोर, या वन बाई फोर को थोड़ा और सिंप्लीफाई कर ले तो पॉइंट टू फाइव, बोल हाँ या ना आया। अब सॉल्व मत कर, बता सी एच फोर के मोल और हीलियम के मोल सेम है कि नहीं, तो मोल फ्रैक्शन भी सेम होगा, यानी मोल फ्रैक्शन ऑफ हीलियम पूछेगा तो सेम आएगा, कितना पॉइंट टू फाइव। अब हाइड्रोजन पे आ जाकर मोल फ्रैक्शन ऑफ हाइड्रोजन बताइए कितना होगा, तो क्या हाइड्रोजन के मोल दुगने हैं हीलियम के मोल से? देखो ये पॉइंट फाइव वन, यदि मोल दुगने तो मोल फ्रैक्शन भी इसका दुगना, यानी पॉइंट फाइव जीरो। अब तुम तीनों के मोल फ्रैक्शन को जोड़ के देख लो भैया, ये मोल फ्रैक्शन है, देखिए तीनों को जब जोड़ोगे तो एक के बराबर आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? तो आपको सबके मोल फ्रैक्शंस पता चल गए। किस किस के पता चल गए? यदि हमसे पूछा कि मोल फ्रैक्शन ऑफ हीलियम बताइए तो इतना है, मोल फ्रैक्शन ऑफ हाइड्रोजन इतना है, और मोल फ्रैक्शन कहीं पे निकाला था हमने अभी किसका, सी एच फोर का, ये रहा, तो सी एच फोर का नहीं, ये मोल फ्रैक्शन नहीं था, ये रहा, सॉरी ये रहा सी एच फोर का मोल फ्रैक्शन। लीजिए सबके मोल फ्रैक्शन आपके सामने है, नजर आ रहे हैं। तो एक का तो मैंने निकाल लिया, उसके मोल अपॉन टोटल मोल करके, बाकी के कैलकुलेट नहीं किए, बाकी मोल रेशियो देखा, यदि मोल दुगने हुए तो मोल फ्रैक्शन दुगना हो गया, मोल चार गुने हो जाते तो मोल फ्रैक्शन भी चार गुना हो जाता। क्लियर है बेटा, समझ में आया है कैसे यूज करेंगे, मोल दुगने मोल फ्रैक्शन दुगना। चलिए एक क्वेश्चन मैं आपके लिए यहाँ फ्रेम कर देता हूँ, ये क्वेश्चन आपके लिए है। चलिए क्या कह रहा है सुनिएगा क्वेश्चन में। क्वेश्चन कह रहा है कि ये एक डिब्बा है, दे दीजिए। कह रहा है कि इसमें दो ग्राम हाइड्रोजन है, होने दीजिए। कह रहा है कि इसमें आठ ग्राम ऑक्सीजन है, ये भी होने दीजिए। कह रहा है कि इसमें बत्तीस ग्राम एस ओ टू है, होने दीजिए। कह रहा है बताइए सभी गैसेस के मोल फ्रैक्शंस की वैल्यू क्या होगी, यानी मोल फ्रैक्शन ऑफ ऑल, यानी हाइड्रोजन का कितना होगा, ऑक्सीजन का कितना होगा, एस ओ टू का कितना होगा, मोल फ्रैक्शन आपको निकाल के बताना है।
ये है क्वेश्चन ऑफ द डे आपके लिए, आप निकालेंगे, मैं डिस्कस करूँगा अगली क्लास में। चलिए, ये बात थी किसकी, मोल फ्रैक्शन की। ध्यान रखने वाली दो बातें हैं कि sum of the mole fraction हमेशा किसके बराबर होगा, एक के बराबर। यदि हम दो तीन चार चीज़ों को जोड़ेंगे और हमें उनका मोल फ्रैक्शन निकालना होगा तो मोल फ्रैक्शन का जो सम होना चाहिए सभी कंपोनेंट्स का, वो हमेशा किसके बराबर होना चाहिए, एक के बराबर होना चाहिए। यदि आपके पास चार कंपोनेंट हैं तो चारों कंपोनेंट्स के मोल फ्रैक्शन का सम यानी योग एक के बराबर होना चाहिए। तो हमने दो मेथड्स पढ़े, कौन कौन से बेटा, एक परसेंटेज मेथड हमने सीखा और दूसरा हमने कौन सा सीखा, इसे हमने नाम दिया फ्रैक्शन मेथड। आइए थोड़ा सा और आगे बढ़ जाते हैं और तीसरी कंसंट्रेशन पर चलते हैं जिसे बोलते हैं पी पी एम कंसंट्रेशन या पी पी एम मेथड, हिंदी में पार्ट्स पर मिलियन, तीसरी कंसंट्रेशन। देख बेटा, जब हमने किसी चीज को आउट ऑफ हंड्रेड निकाला तो परसेंटेज कहा, आउट ऑफ वन निकाला तो फ्रैक्शन कहा, पार्ट्स पर मिलियन, जब हम किसी चीज के पार्ट यानी हिस्से को पर मिलियन निकालें, मिलियन मतलब दस लाख यानी ten to the power six, तो पीपीएम कंसंट्रेशन का मतलब है किसी चीज को out of ten to the power six निकाल दीजिए, वो कहलाएगी पीपीएम कंसंट्रेशन। कैसे बोलेगा भैया, यानी हम बोलेंगे उसका amount divided by total amount multiplied by ten to the power six, तो ये क्या कहलाएगी, पीपीएम कंसंट्रेशन। यानी यदि हम इसे डिफाइन करें तो हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, उसका अमाउंट किसका, अमाउंट ऑफ सॉल्यूट, सॉल्यूट का अमाउंट, इसे निकालना है, प्रेजेंट इन, जो कितने में प्रेजेंट है, ten to the power six, one million, ten to the power six amount या पार्ट ऑफ सॉल्यूशन में। अभी तक सॉल्वेंट कहीं नहीं आया, हर जगह सॉल्यूशन है। तो जो सॉल्यूट का amount ten to the power six amount of solution में होगा वही कहलाएगी पीपीएम कंसंट्रेशन। अब ये अमाउंट किसी में भी हो सकता है भैया, ये याद रखिए। आइए क्वेश्चन करके देखना चाहते हैं। जैसे वो क्वेश्चन दे रहा है एक आसान सा, क्या कह रहा है कि एक फोर हंड्रेड ग्राम टूथपेस्ट है, फोर हंड्रेड ग्राम टूथपेस्ट है, कह रहा है कंटेन्स, इसमें एक मिलीग्राम या ग्राम में ले लेते हैं, मिलीग्राम को फिर बाद में बदलना तो पड़ेगा। कह रहा है इसमें पॉइंट वन ग्राम फ्लोराइड आयन है, तो कह रहा है बताइए concentration of fluoride in P P M, fluoride की कंसंट्रेशन पीपीएम में कितनी होगी। तो पीपीएम में किसकी निकालनी है, फ्लोराइड की। तो हम क्या देखेंगे, उसका अमाउंट, उसका यानी फ्लोराइड का। बता भाई फ्लोराइड का अमाउंट कितना है, आप कहेंगे point one upon total amount, यानी पेस्ट में टोटल अमाउंट पेस्ट का कितना है भैया 400, मल्टीप्लाई करेंगे किससे, टेन टू दी पावर सिक्स से। कहीं कोई डाउट तो नहीं, उम्मीद है समझ में आया होगा, आसान सा सवाल है। यदि मैं इस पॉइंट वन को यहाँ से इसमें मल्टीप्लाई कर दूं तो ये ten to the power five हो जाएगा, और टेन टू दी पावर फाइव को यदि मैं ऐसे लिख दूं कि it is ten to the power two into thousand या ten to the power three into hundred divided by four hundred, कोई फर्क तो नहीं है लिखने में, क्योंकि मैं इसलिए कर रहा हूँ ऐसा एक ज़ीरो दो ज़ीरो एक ज़ीरो दो ज़ीरो, सही है, ऊपर दस नीचे चार, इसे सॉल्व कर ले भैया, कितनी बार गया टू पॉइंट फाइव टाइम्स, और ये सौ लिखा है तो आपका आंसर आ गया दो सौ पचास पी पी एम आंसर। अब सॉल्व तो इसे तुम कर ही लोगे बेटा, कि नहीं कर पाओगे? अरे सॉल्व तो कर ही लेंगे, ये तो मैं मान लेता हूँ। तो इसे क्या बोलते हैं, पीपीएम कंसंट्रेशन। तो फिर से समझना, आपने सौ में निकाला परसेंटेज, एक में निकाला fraction, ten to the power six में निकाला पीपीएम कंसंट्रेशन। देख लीजिए कहीं कोई डाउट हो बताइए। चलिए पीपीएम के बाद थोड़ा सा हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कंसंट्रेशन यूनिट नंबर चार की, और चौथे नंबर पर जो कंसंट्रेशन हम पढ़ते हैं उसे बोलते हैं strength in gram per litre, short में एस से रिप्रेजेंट करते हैं। किसी सोल्यूशन की strength in gram per litre क्या होती है? देखो वैसे तो कंसंट्रेशन ही सोल्यूशन की स्ट्रेंथ होती है, जो भी हम पढ़ रहे हैं वही सोल्यूशन की स्ट्रेंथ होती है, लेकिन यदि वो स्पेसिफाई कर रहा है कि strength in gram per litre बताइए, तो आप फिर ग्राम पर लीटर बताएंगे। यानी ग्राम पर लीटर का मतलब होता है कि कितने ग्राम सॉल्यूट एक लीटर सोल्यूशन में या पर लीटर सोल्यूशन में मौजूद है, वो कहलाती है strength of solution in gram per litre. आज हम केवल पीपीएम तक पढ़ेंगे, अगली क्लास में हम strength in gram per litre सीखेंगे, कन्वर्जन सीखेंगे पीपीएम का, परसेंटेज का ग्राम पर लीटर में कैसे होता है, और आएंगे मोलैरिटी की तरफ, और मोलैरिटी क्या होती है उस कंसंट्रेशन को सीखेंगे। पर आज हम इसे यहीं तक रखेंगे, बाकी I will continue in next class. अगली क्लास में अपन कंसंट्रेशन को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। आज बेटा केवल यहाँ तक। Thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।